आम शादिंग आच उन्हीस मैं दोहजार एकेस बाबा के महवाक्षे हैं नीथ बच्चें तुम बाप के पास आये हूँ अपनी उच तकदीर बनाने जतना श्रीमत पर चलेंगे उतना उच तकदीर बनेगी प्रश्न है भक्ती की कौन सी आदत अभी तुम बच्चों में नहीं होनी चाहिए उत्तर है भक्ती में थोड़ा दुख होगा दिमारी होगी तो कहेंगे ही राम ही भगवान हाई हाई करने की आदत भक्ती में होती, अभी तुम्हें कभी भी मुख से ऐसे बोल नहीं निकालने है, तुम्हें तो अंदर ही अंदर मिठे बाबा को प्यार से जाद करना है अब भगवान को मनुशे जानते तो है नहीं, अब भगवान को मनुशे जानते तो है नहीं, तुम्हें तो कहते हो शिव बाबा, ब्रम्हा विष्णु शंकर को बाबा नहीं कहेंगे, वह तुम्हें देवता है, भगवान को ही बाबा कहेंगे, वह है निराकार जिसकी पूझा करते है, जानते है शिव बाबा सभी का है, परन्तु यह खयाल नहीं आता कि हम बाबा क्य कहते हैं बाबा तो एक लौकिक भी है यह फिर कौन सा बाप है यह आत्मा कहती है वह निराकार बाप है वह भी निराकार है हम आत्मा भी निराकार है साकार बाबा होते हुए भी आत्मा उस बाप को भूलती नहीं है Godfather है हम उनके बच्चे हैं यहां कहते हैं परम पितां अंग्रेजी में कहते हैं Godfather सुप्रीम सोल सबसे उच्चा लौकिक बाप तुम शरीर कारच चाईता है और वह है पार लौकिक बाप बाप ही बैट बच्चों को समझाते हैं बाप को उशात करते हैं क्योंकि बाप से वर्सा मिलता है तुम बाप के पास आए ही हो वर्सा लेने दुख हरता सुख करतां बाप ही आकर सुख का रास्ता बताते हैं फिर वहां दुख का नाम निशान नहीं रहतां यहां तो बहुत सब पुकारते हैं, अभी तुम दुनिया में बहुत दुख आने वाला है, कोई मरते हैं, तु कितना दुख ही होते हैं, हाई भगवान कहें, रोते हैं, वही कल्यान कारीं बाप है, गाते हूं तु जरूर दुख हरा है, सुख दिया है ना, बापा कर समझाते हैं, बच्ची, तुम कल्प कल्प, जब बहुत दुखी, पतित हो जाते हूं, तब पुकारते हूं, हे बाबा, आओ, मैं कल्प कल्प, आता ही हूं, संगम पर, पावन दुनिया के, आदी और पतित दुनिया के, अंतिकों, संगम कहा जाता है, यह एक ही संग गाया जाता है बाप आते हैं सबकी जूती जगाने दुख हर कर सुख देने तुम जानते हो हम पारलोकिक बाप के पास आए हैं जो बाबा इनमें प्रवेश कर आए हैं खुद कहते हैं मैं इनमे प्रवेशकर इनका नाम ब्रम्भा रखता हूँ तुम सब हो ब्रम्भा कुमार और कुमारिं तुमको यह निश्चय है कि हम ब्रम्भा की संतान बने है बाप से सुख का वर्सा लेने तुम बच्छों को ही सुख था जबकी इन लक्ष्मी नारायन का राज्य थाम, अब है कल युक, दुख धाम, उसके बाद फिर सत्युग आएगां, वाल्ड कीं, हिस्ट्री जियोग्राफीं, रिपीट होती है न, सत्युग में फिर इन लक्ष्मी नारायन का हीं, राज्य चाहिए यह चक्र, फिरता ही रहता है, बाबा ने समझाया है, तुम स्वर्गवासी बने हूँ, अब फिर स्वर्गवासी बनना है, तुम देवी देवताओं का, बहुत छोटा जाड़ था, अब तुमकों स्विती आई है, हमने ही 84 जन्म लिये है, हम सारे विश्य के मालिक थे, फिर पुनर जन्म लेते आए है, अब तुम्हारे 84 जन्मों के अंत का भी, अंत है, दुनिया नई से पुरानी, जरोर होगी, नई दुनिया पावन थी, अब पुरानी दुनिया, पतत है, कितने दुखी, कंगाल है, भारत बहुत साहुकार था, पवित्र ग्रहस्थ आश्रम था, पवित्र प्रवृती मार्ग था, संपूर्ण निर्विक सर्वगुन संपन सुलाकला संपोर्ण थे यह बातें शास्त्रों में है नहीं शास्त्र है भक्ति मार्व के लिए भक्ति की ही रस्म रिवास उनमें है बाप से मिलने का रास्ता शास्त्रों से नहीं मिल सकता समझते भी है भगवान को यहाना है फिर वहाँ पहुचने की तो बात ही नहीं यग्य तब आदी करना वह कोई रास्ता नहीं है भगवान को पुकारते ही है आओ आकर रास्ता बताओ हमारी आत्मा तमु प्रधान बन गई है जिस कारण उन नहीं सकते अर्थात बाप के पास जा नहीं सकती यू तु आत्मा एक शरीर छोड दूसरा लेती है कहा की कहा चली जाती है अमेरिका भी जा सकती है कोई का किस के साथ संबंद होगा तो आत्मा जट वहां उड़ेगी एक सकिन में बक्योड कर अपने घर वापिस जाए यह नहीं हो सकता पत्त वहां जा नहीं सकते इसले पकारते हैं ही पत्तपावन आओं बाप जब आते हैं तो आकर समझाते हैं मैं आता ही तब हूं जब सारी दुनिया पतित है, पतित दुनिया में एक भी पावन नहीं है, समझते हैं गंगा पतित पावनी है, इसलिए जाते हैं स्नान करने, परंतु पानी से तो कोई पावन हो नहीं सकता, पुरानी दुनिया है ही पतित, नहीं दुनिया है पावन, अभी तम बेहत के बाप से वर्शा लेने आए हो, तुमको पुन्य आत्मा बनना है, तुम्हारी आत्मा सतु गधान थी, सो अब तमु गधान है, फिर सतु गधान कोई गंगा स्नान से नहीं बनेगी, पतितों को पावन बनाना यह तो बाप का ही काम है, बाकि वह पानी की नदे तो सब जगा है, बादलों से पानी बरसता है, सब को मिलता है, अगर पानी की नदे पावन बनाए, फिर तो सब को पावन कर दे, पावन बनने की जुक्ति बाप ही आकर बताते हैं इन द्वारा इनकी अपनी आत्मा है बाप कहते हैं मुझे अपना शरीर नहीं है कल्प कल्प इसमें ही आता हूं तुमको समझाने तुम अपने जन मोकों नहीं जानते हूं कल्प की आयू लाखों वर्ष कह देते हैं बाप कहते हैं यह 84 जन्मों का चक्र है 5000 वर्ष में 84 लाख जन्म कोई ले ना सके तो बाप समझाते हैं स्वर्ग में तुम 16 कला संपोन थे फिर दो कला कम हुई फिर धीरे कला कम होती जाती है नए दुनिया सुफेर पुरानी दुनिया होती है द्वापर कलेग को पतित दुनिया कहा जाता है यह बाती कोई शास्त्रों में नहीं है मुझे ही ज्यान का सागर कहती है मैं कोई शास्त्र पढ़ता हूं क्या मैं इस शिष्टी के आदी मध्यांत को जानता हूं भक्तिमार्ग वालों को यह ज्यान हो नहीं सकता वह सब है भक्ती का ज्यान गाते भी है हम पापी नीच है हमारे में कोई गुण ना ही आते ही तरस परोई इनके उपर तरस किया गया है तब मनुष्य से देवता बने है इनको कहा जाता है ओच ते ओच तकदीर स्कोल में तकदीर बनाने जाते है कोई जच कोई इंजीनियर बनते है वह है विकारी तकदीर यह तुम्हारी बनती है इश्वर द्वारा तकदीर इसलिए बुलाती है दुख हरता सुख करता देवता बनाने के लिए सिवाए बाप की कोई पढ़ा ना सके बाप आत्मां से बैंट बात कर रही है आत्मा कहती है यह मेरा शरीर है शरीर तो नहीं कहेगा मेरी आत्मा शरीर के अंदर आत्मा है वह कहती है यह मेरा शरीर है मनुष्य कहती है मेरी आत्मा को न दुखाओं आत्मा शरीर में ना हो तो बोले भी नहीं आत्मा कहती है मैं एक शरीर छोड़ दूसरा लेता हूँ हमने जरूर 84 जन्म भोगे है नर्गवासी बने अब फिर तुम स्वर्गवासी बनने का पुरुशार्थ कर रहे हो स्वर्गवासी तुम बाप ही बनाएंगे स्वर्ग कहा ही जाता है सत्युग को यह जो कहते है फलाना स्वर्गवासी हुआ यह जूट बोलते है यह तो नर्ग है कोई मरा तो कहते स्वर्ग में गया फिर नर्ग में क्यू बुलाते है के आकर खाना खाओं स्वर्ग में तु उनको बहुत वैभव मिलते है फिर तुम नर्क में क्यों बुलाते हो मनुश्यों में इतनी भी समझ नहीं है बाप बैंट समझाती है अभी यह कल्युक खत्म होना है इनको आग लगेगी यह सब खत्म हो जाएंगे तुम बच्चे जो बाप से वर्सा लेते हो वह सत्युद में आकर राज्य करेंगे इन लक्ष्मी नारायन को यह वर्सा किस ने दिया बाप ने तुम अभी बाप द्वारा लायक बन रहे हो तुम कहेंगे हम नर्क वासी से स्वर्ग वासी बन रहे है बाप कहते हैं मैं स्वर्गवासी नहीं बनता हूँ मैं तो परमधाम में रहता हूँ नर्गवासी स्वर्गवासी तुम बनते हो आत्मा का निवास्थान शांतिधाम है, फिर्तम सुखधाम में आते हो, यह है ही दुखधाम, इनका अब विनाश होना है, यह किसको भी पता नहीं है कि भगवान ब्रम्हा तन में आकर राजयोग सिखाते हैं, वह समझते हैं कि कृष्ण आया, कृष्ण के तन में भी नहीं कह वहते, कृष्ण को भगवान कहना सके, वह तो विश्व का मालिक है, लिब्रेटर सबका एक है, वह है सुप्रीम आत्मा, परमात्मा, दुनिया में कोई भी सत्संग नहीं होता, जहां ऐसा समझे कि हम बाप से स्वर्ग का वर्सा लेते हैं, पतित से पावन बनाने वाला तो एक ही बाप है, बाप कहते हैं, मैं तुम्हारा सच्चा गुरु हूं, तुमको पावन बनाता हूं, बगे गंगा का पानी पावन बना नहीं सकता, यह है ही पापात्माओं की दुनिया, कुछ भी करें, सीड़ी नीचे उतरनी ही है, सतु पधान से तमु पधान बनना ही है, तुम भक्ती नहीं करते हो, हाई रामभी नहीं कहेंगे, वह तो तुम्हारा बाप है, तुमको पढ़ा रही है, ही भगवान आओ, ही रामभी नहीं कहना चाहिए, परंतु बहतों में यहादत पढ़ी हुई है, तो अक्षर निकल पढ़ते हैं, तुमको बाप कहते हैं मुझे जात करो तो विकर्म विनाश होंगे और तम मेरे पास आ जाएंगे जात एक को ही करना है बाप कहते हैं यह तुम्हारा अंतिम जन्म है अभी वर्सालियां सोलियां फिर कभी नहीं पा सकेंगे बाप ने समझाया है यह जो अपने को हिंदू कहलाते हैं वैसल देवी देवता धर्म वाले हैं कृष्यन धर्म वाले कभी नाम नहीं बदलते हैं भलतमु प्रधान हैं तो भी कृष्यन धर्म में ही है तुम देवी देवताई हो परंतु पत्त होने के कारण अपने को हिंदू कह देते हो अपने को देवता नहीं कह सकते यह भूल गए हैं कि हम असल देवी देवता थे अपने को देवता धर्म वाला कोई नहीं कहलाते हैं क्योंकि विकारी है यह है देहे अभिमान बच्चों को बहुत अच्छी तरह समझाया जाता है यहां कोई साधू संत आदिं नहीं है हम व्यापारी है फलाना है यह सब है देहे अभिमान अभी तुमको देही अभिमानी बनना है देही अभिमानी बनने में ही महनत है तुमको बाबा से वर्सा लेना है तो बापको जात करना है कमकारडे दिल यारडे तुम आशिक हो एक माशूक के सबका सदगती दाता एक माशूक है वहाते ही तब है जब सबकों सदगती मिलती है स्वर्ग की स्थापना होती है दुख का नाम निशान गुम हो जाता है अभी तुम बच्चे यहां आये हो बेहत के बाप से स्वर्ग का 21 जन्मों के लिए सदा सुख का वर्सा पाने और कोई भी मनुष्य मात्र किसी को स्वर्ग का मालिक बना नहीं सकते शिव बाबा भारत में ही आकर भारत को स्वर्ग बनाते है शिव जयनती भी मनाते है परंतु भूल गए है के बाबा से हमको स्वर्ग का वर्सा मिलता है अच्छां मिथे मिथे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का जात प्यार और गुट मॉनिंग रोहानी बाब की रोहानी बच्चों को नमस्ते रोहानी बच्चों के रोहानी बाब दादा को गुट मॉनिंग और नमस्ते धारना के लिए मुखे सार है पहला पढ़ाई के आधार पर अपनी तकदीर उच बनानी है मनुष्य से देवता बनना है पावन बनकर वापिस घर जाना है फिर नई दुनिया में आना है दुसरं हाथों से काम करते एक बाप की जाद में रहना है कोई भी उल्टी बात न सुननी है न सुनानी है वरदान है बुद्धी की प्रीत एक प्रीतम से लगाकर सदा सम्मुख की अनुभूती करने वाले विज़ई रत्न भवर प्रीत बुद्धी अर्थात बुद्धी की लगन एक प्रीतम के साथ लगी हुई हों जिसकी एक के साथ प्रीत है उनकी अन्ने किसी भी व्यक्ति व व्यभव के साथ प्रीत जुट नहीं सकतीं वे सदा बाप दादा को अपने सम्मुख अनुभव करेंगे उन्हे मन सामे भी श्खीमत के विप्रीत व्यर्थ संकल्प वविकल्प नहीं आ सकते उनके मुक से वदिल से यही बोल निकलते तुम ही सिखाऊं, तुम ही से बैठों, तुम ही से सर्व संबंध निभाऊं ऐसे सदा प्रीत बुद्धिं रहने वाले ही विज़ी रत्न बनते हैं स्लोगन है चाहिए चाहिए का संकल्प आना भी रॉयल रूप का मागना है आम शादे